Everyone, welcome to bpsc Adda. Bpsc Adda पर आप सभी का स्वागत है। बिहार लोक सेवा आयोग के द्वारा बिहार CDPO का जो एग्जाम 15 मई को होने वाला है उसके लिए कुछ आवश्यक शर्तें, आवश्यक सूचना जारी किया गया है और ये सूचना आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि एग्जाम सेंटर पर जाने से पहले इन सूचनाओं को एक बार ज़रूर देख लें, अन्यथा आपको दिक्कत का सामना करना पड़ सकता है। जैसा कि आप सभी लोग को मालूम है कि 8 मई को जो bpsc का एग्ज़ाम था वो उसे रद्द कर दिया गया है और उसी को ध्यान में रखते हुए ये जो क्वेश्चन paperleak का मामला हुआ है उसी को ध्यान में रखते हुए इस बार थोड़ा सा सख्ती बरता जाएगा। अतः आप जो है ये गाइडलाइंस को एक बार सेंटर पे जाने से पहले ज़रूर देख लें। और वो गाइडलाइंस क्या क्या हैं एक बार चलिए मैं आपको बता देता हूँ। दिनांक 15/5/2022 को जो आयोजित की जाने वाली बाल विकास परियोजना पदाधिकारी प्रारंभिक प्रतियोगिता परीक्षा है कि सफल, सुव्यवस्थित और कदाचार रहित संचालन हेतु निम्नलिखित बिंदुओं का अनुपालन सुनिश्चित किया जाना है। वो बिंदु कौन-कौन है? परीक्षा, परीक्षार्थी अर्थात जो कैंडिडेट हैं उनको परीक्षा भवन में परीक्षा स्टार्ट होने के पूर्व 1 घंटा 30 मिनट अर्थात 1.5 घंटे पूर्व आपको जाना पड़ेगा। यानी 10:30 बजे, 12 बजे आपका एग्ज़ाम है तो 10:30 बजे से लेकर आपको 11:45 तक ही प्रवेश की अनुमति होगी। ध्यान रखिएगा, 10:30 से लेकर 11:45 तक ही आपको अनुमति दी जाएगी। तो यहाँ पर देखिएगा जो पहला लाइन है वो यही है कि आपको जो अनुमति है 10:30 से लेकर के 11:45 तक अनुमति दी जाएगी। उसके बाद किसी भी सूरत में आपको अनुमति नहीं दी जाएगी। तो ध्यान रखिएगा इन टाइमिंग को, बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए। तो अगर आप जर्नी सेम डे प्लान कर रहे हैं तो आप रिशेड्यूल कर लीजिए। दूसरी चीज़, परीक्षा केंद्र परिसर जहां परीक्षा होनी है, mobile, Bluetooth, calculator, wifi, gadget, electronic pen, pager, wrist watch. यहाँ पर देखिए फिर से एक बार सामान्य या स्मार्ट दोनों का प्रयोग किया गया है। हालांकि bpsc में तो एक बाद में नोटिफिकेशन जारी करके सामान्य वॉच के लिए परमिशन दिया गया था और इन सभी को जब तक आपको नोटिफिकेशन नहीं दिया जाता है खास करके सामान्य वॉच के लिए, तो आप सामान्य वॉच भी नहीं ले जा सकते हैं। बाकी जो है आपको कैंडिडेट का जो आपका एडमिट कार्ड है उसमें सेम है, जैसे O M R answer sheet में किसी प्रकार का कोई चिन्ह नहीं लगाना, आवेदन में अंकित तथ्य किसी भी समय जांच के क्रम में अगर आपको इस तरह का चीज़ें पाया जाता है तो निरस्त कर दिया जाएगा। सो बेसिक चीज़ें जो आपको है ध्यान में रखना वो टाइमिंग है। टाइमिंग को आप ध्यान में रखिए और अपने सेंटर पर समय से पहुंचिए सो that आपको कोई कठिनाइयों का सामना ना करना पड़े। So wish you all the best for your examinations that is scheduled to be on fifteenth May.